नमस्कार, MP News के इस खास प्रोग्राम News Room से आपके साथ मैं हूं श्रद्धा बुंदेला। आज हम कुछ न्यू अपडेट्स आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले बात करते हैं सावन सोमवार की। तो आज सावन का तीसरा सोमवार है। महाकाल के अलौकिक दर्शन करने के लिए भक्तों की जो भीड़ है वो उज्जैन में उमड़ पड़ी है। मध्य प्रदेश के उज्जैन में सावन के तीसरे सोमवार पर शिवालयों, खासकर महाकाल मंदिर में भक्तों का जो उत्साह है वो देखते ही बन रहा है। भगवान महाकाल के अति प्रिय महासावन के तीसरे सोमवार पर मंदिर के पट करीबन ढाई बजे खोल दिए गए। सुबह होने वाली विशेष भस्म आरती में बाबा महाकाल को विशेष बेलपत्र की माला अर्पित की उनका माला अर्पित की गई। उनका भांग, चंदन, फल, वस्त्र आदि से अलौकिक श्रृंगार भी किया गया। इस दौरान नंदी हॉल को फूलों से भी सजाया गया। हम आपको बता दें कि बीती रात काफी बारिश हो रही थी, भक्त काफी परेशान हो रहे थे, लेकिन उनका उत्साह कम नहीं हुआ और अल सुबह से ही भक्तों की भीड़ जो है वो जुटना शुरू हो चुकी थी। महाकाल मंदिर के पट खुलते ही बाबा का धाम जो है वो जयकारों से गूंज उठा था। हम आपको बताएं कि शाम चार बजे महाकाल का लाव लश्कर निकलने वाला है। पंडित संजय शर्मा ने ये बताया है कि श्रावण माह के तीसरे सोमवार को भगवान श्री चंद्र मौलेश्वर चांदी की पालकी में विराजित होकर नगर भ्रमण पर निकलेंगे और अपने भक्तों का हाल जानेंगे। बाबा को श्री मनमहेश हाथी पर विराजित भी किया जाएगा। शासकीय सलामी की बाद पालकी शाम चार बजे मंदिर प्रांगण से लाव लश्कर के साथ निकाली जाएगी। कोरोना के कारण इस साल भी श्रद्धालुओं की सुरक्षा के चलते सवारी मार्ग जो है प्रतिबंधित रहे, रहेगा। दूसरी खबर जो आती है वो आती है हर घर में एक पेड़। इंदौर में हर घर में एक पेड़ लगाने की जो मुहिम है वो शुरू कर दी गई है। देश में इंदौर की पहचान सबसे साफ और सुथरे शहर के तौर पर होती है। अब इसे पर्यावरण के मामले में भी नई पहचान दिलाने की जो मुहिम है वह इंदौर में शुरू कर दी गई है। इसके तहत हर घर में एक पेड़ लगाने की मुहिम पंद्रह अगस्त तक कई सारे पेड़ लगाने का जो लक्ष्य है वो रखा गया है। इस मुहिम के तहत सार्वजनिक और महत्वपूर्ण स्थानों पर दो लाख पेड़ पंद्रह अगस्त तक लगाने का लक्ष्य रखा गया है। लोखंडे पुल के पास सरस्वती नदी के किनारे पौधारोपण करते हुए सांसद शंकर लालवानी ने भी कहा है कि इंदौर पर्यावरण संरक्षण में हमेशा से आगे रहा है। इसका सबसे बड़ा प्रमाण यही है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्लीन एयर कैटलास्ट प्रोग्राम में इंदौर ने उच्च स्तर पर स्थान भी प्राप्त कर लिया है। पर्यावरण में सुधार के लिए जरूरी है कि शहर में वृहद स्तर पर पौधारोपण किया जाए। पर्यावरण संरक्षण के कार्य के बदौलत इंदौर में प्रदूषण भी कम हुआ है। तीसरी खबर जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है जो कि आ रही है। एमपी विधानसभा में वेंटिलेटर बोलना मना है। एमपी विधानसभा का जो सत्र है वो शुरू हो चुका है। वहां पर कई सारे हंगामे भी हुए हैं, लेकिन हम आपको बताएं कि कुछ शब्द ऐसे हैं जिन्हें बोलने के लिए अब मना ही है। उसमें सब उसमें एक वर्ड वेंटिलेटर भी जुड़ा हुआ है। मध्य प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र जो है वो आज से शुरू हो गया है, यानी कि सोमवार से शुरू हो चुका है। इसके ठीक एक दिन पहले यानी कि रविवार को विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने ऐसे शब्दों की सूची जारी की है जिसे असंसदीय माना जाता है और विधानसभा में सदन के भीतर इन्हें बोलने पर अब पाबंदी रहने वाली है।
उनका ये भी कहना है कि अगर ऐसे शब्द जिन्हें बोलने के लिए मना किया गया, अगर ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है तो उन्हें कार्यवाही से स्थगित कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा। मध्य प्रदेश विधानसभा के इतिहास में यह इस यह इस तरह का यह पहली बार हो रहा है। किन किन शब्दों पर पाबंदी रहेगी ये हम आपको बता दे हैं बता देते हैं कि करीब सोलह सौ शब्दों को विधानसभा सत्र की कार्यवाही शुरू होने से पहले असंसदीय माना गया है। कुछ आंकड़े ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। इसमें वेंटिलेटर, पप्पू पास हो गया, दादागिरी, शोर, चोर मचाए शोर और भी कई ऐसे शब्द जो नहीं बोलने हैं। वेंटिलेटर पर इसलिए सवाल सवाल उठाए जा रहे हैं अब क्योंकि सदन की कार्यवाही के दौरान जिन शब्दों को असंसदीय बताया गया उसमें एक शब्द जो वेंटिलेटर जुड़ा हुआ है, लेकिन अब कांग्रेस उस पर सवाल उठा रही है क्योंकि कोरोना काल के दौरान बड़ी संख्या में खराब वेंटिलेटर की शिकायतों जो शिकायतें जो थी वो सामने आई थी। आ, ऐसे में विधायक अगर सरकार से सवाल पूछेंगे तो वेंटिलेटर की जगह उन्हें क्या इस्तेमाल करना है ये उन्हें बता दिया जाए। कांग्रेस का सिर्फ इतना सा सवाल है। उसके आगे शिवराज सिंह चौहान ने भी आ, शब्दों का ऐसा चयन ही क्यों करें, इस पर भी अपनी बात रखी है। रविवार को विधानसभा परिसर में इस डायरेक्टरी का विमोचन भी किया गया जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी शामिल हुए थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि कई बार हम ऐसे शब्दों का चयन कर जाते हैं जिसे सुनने वाला और बोलने वाला भी हताश हो जाता है, परेशान हो जाता है, निराश भी हो जाता है। विधानसभा व लोकसभा ईंट गारे का भवन नहीं है, लोकतंत्र के मंदिर है, शिवराज सिंह चौहान ने ऐसा कहा। विधानसभा में असंसदीय शब्दों की जानकारी एक साथ संग्रहित कर उसे सार्वजनिक करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष का धन्यवाद भी उन्होंने प्रेषित किया है। विधानसभा जैसे ही विधानसभा सत्र जैसे ही शुरू हुआ वैसे ही हम आपको बताएं कि आदिवासियों ने हंगामा कर दिया। मध्य प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र शुरू होते ही आदिवासी नेताओं ने वहां पर जमकर हंगामा किया। आज विश्व आदिवासी दिवस की छुट्टी जो है घोषित नहीं होने पर यह विरोध किया गया था। पारंपरिक वेशभूषा में विधानसभा पहुंचे आदिवासी नेताओं ने गांधी जी की प्रतिमा के पास प्रदर्शन किया। इसके बाद सदन के अंदर प्रवेश करने के बाद हंगामा भी किया। चार दिवसीय इस सत्र में शिवराज सरकार मिलावटी शराब के मामलों में सख्त सजा का प्रावधान करने के लिए आबकारी अधिनियम में संशोधन विधेयक प्रस्तुत भी करने वाली है। आगे हम आपको बारिश से जुड़ी खबर बता देते हैं। बारिश ने चारों तरफ तबाही मचा रखी है। अगर हम सिरोंज की बात करें या gwalior चंबल की बात करें तो कई जगह बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं, लोग काफ़ी परेशान हैं, घर जो है बह चुके हैं, कई लोगों ने अपनों को खो दिया है। बाढ़ जैसी ऐसी स्थिति, बाढ़ की ऐसी स्थिति बनी हुई है कि लोगों को वहाँ से उनका उसका उनका रेस्क्यू कर राहत कैंपों में पहुँचाया जा रहा है। वहाँ पर भोजन के पैकेट उन्हें दिए जा रहे हैं, लेकिन अभी भी उन्हें दुख है कि वो अपने घरों में ना रहते हुए राहत कैंप में रह रहे हैं। हालांकि जैसे ही पानी का लेवल कम होगा वैसे ही सभी अपने घर जा सकेंगे, लेकिन अगर वह सुरक्षित रहे तो।
इसी के आगे बढ़ते हैं। सिरोंज में जो भारी बारिश हुई है, कई परिवार के घरों को वह तबाह कर चुकी है। लोग जो हैं वो अपनों की जान तक भी नहीं बचा सके हैं। हाल आलम यह है कि लोगों की जो साल भर की कमाई थी वो भी बारिश के पानी में बह चुकी है। हालांकि राहत कैंप वहां पर भी है, वहां पर भी भोजन के पैकेट लोगों तक पहुंचाए जा रहे हैं। जितना भी प्रशासन प्रशासन से हो रहा है वो उनकी उतनी मदद कर रहे हैं, व्यवस्था कर रहे हैं। तो News Room में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel M P news T V. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।